श्री आधिनाथ दिगंबर जैन गुणोदे अतिशे तीर्थिक्षेत्र गुलगाव केकडी का इतिहास बहुत ही गौरवशाली है ये भारत का एक मात्र ऐसा तीर्थिक्षेत्र है जहाँ पर दो बार भूगर्भ से प्रतिमाई निकली और दोनों ही बार मिती फागुन सुधी अश्टमी को निकली इन प्रतिमाओं की प्रतिष्ठा भी सन 1210 में मिती फागुन सुधी अश्टमी को ही हुई है ये तिथी भगवान की प्रशस्ती परंकित है समाज के अथक प्रयासों इवन परम पूज्य संत शिरो मनी आचारे श्री 108 विद्य सागर जी महराज के मंगल आशिरवात से उनके परम प्रभावक्षश्य पूज्य मुलिपुंगव श्री 108 सुधा सागर जी महराज की पना की गई और भूगर्ब से प्राप्त इन अतिप्राचीन और अतिश्यकारी प्रतिमाओं को यह स्थापित किया गया साथी पूज्य मुनिपुंगव श्री 108 सुधा सागर जी महराज ने इस क्षेत्र का नाम श्री आदिनाथ दिगंबर जैन गुणोदे अतिश्य तीर् का विशेश महत्व है इसके बाद क्षेत्र का निर्मान तेजी से शुरू हुआ और 24 जून 2016 को पुनह संपून समव शरण को नवीन क्षेत्र पर हजारों लोगों की साक्षी में नवीन संत शिला के हॉल में वेदी बनाकर पिराजमान किया गया वर्तमान में भी क्षेत्र पर निर्मान कार्य जारी है। प्रेशन कर मनवांचित फल प्राप्त करें। लकिन वे मूर्तियां इतने बर्सों के बाद भी अपनी सुरक्षा कर सके। और जिन भक्तों ने वे मूर्तियां बराजमान की हों इस समय उनकी कितनी पवित्र भावना रही होगी। जहाजारों मूर्तियां खंड़ेत होई वहाँ इन्होंने अपना जीवन बचा लिया। जो सुयम की रक्षा कर सकता है, वो जगत की भी रक्षा कर सकता है। बुरोदे तीर छेतर, जो केकड़ी के पास है, उन मूर्तियों में इतनी तागत थी, कि जब वो रखी गई थी, जब मंदर बना था, वो मंदर की मूर्तियां थी। और जब ये भुवर से निकली तो मंदिर में नहीं समाई तीर्षेत बन वाली और एक विशाल तीर्षेत महन रोड के उपर बन रहा है बहुत अच्छा जो जो नहीं समें जो इते नहीं समाई तार जो जो आइप च पर च पर च पर च पर हाम सम्हान सबक्धा इती से तीर चेत्र संपिर इंट्स हमर्ण आंचारघीर विध्यासाहर्जी महामनी रास संग शक्बli शउतागर्ची उए एपने विच्वता में रास संग आरामयास प्रोड़ось לפ FT तीर चेत्र के शंपून कार्यूसने शंपन ने गुड़ो दें अतिसे तीर चेत्रम विश्म विख्यातं विस्वसे कोरोना महा आमारी सीगर्स नमापनेतु एवं आज के शांतिधारा एवं विधान के पुन्यार्जक शेष्टी सीमान प्रकास्चंची आसीस जी पूनम जी म पारस्ची एवं समस्त मंगल वारा विश्यक्षंग टेक्डी वाले सेष्टी सीमती रिमाची सेष्टी सीमती रजिनीची तरनुची अनुराग जी काला रविन्स यंकुर्ची अरीटी पाटनी परिवार व्यापर मॉंबय वाले सेष्टी शीमान विनायची आबाजी मेत् सेश्टि सिमान पनालाल जी सारला देवे वेग जी कित की जी आरत देवां शोध में आड़ा परीवार संगेता जी रिद्धी सिद्धी जी भैवाँ आचल शौमेत दुरगाप्रा पस्चे मंगाल शेष्टी जीमान आव प्रकासी मुनेदेव नोजी जोदी जी प्रेंसी सोना जी रक्षिता जी अविसरी सेम गुडनेव समस्त मतल परिवार केकडी वाले सेष्टी शीमान ताराचिंची टीकम जी महनुजी हर्सी जी पुनेची के एकड़ी वाले हम टीकम जी के सीगर स्वास लावे दू सेष्टी शीमान राकेसी सोना जी बंबाय मुलायक मंदर तिशीक निर्माने दू स्चिय शिमान महाभु साट जी पारसमल जी सोग जी महांधर जी अजिरावाले केकडि सुकृ। परिवार केकड़ी वाले सि मेकड़ीवाली केला जी नहाली प्रमुजे सीय प्रदैबुद्यजी वेस्ण भाल्ची महकला बमबय शतीशिमान प्रमेन जी महना जीए आसस कमकल कि एकड़ी जैपर वाले स्रेश्टी सीमान आसी सी विद्या देवी गरनची पदम चंजी सचंजी आखर जी नियाची आगम जी सिखाजी सेल सिखाजी सेलेसी पूना वाले तनिश वालक के बोल ले हैं तुस श्चिमान इंद्रमल जी हमल जी राजिंजी रमेसंजी विकासी म हिरु वाले केकड़ी स्रेश्टी सीमती इंद्रा देवी जैन गर्ग आरोग्यार्थम केकड़ी वाले स्रेश्टी सीमान आसोक्ची ससीची त्रलोग्जी सीलाजी नयांसी जैन पागड़ी अपरिवार कोटा वाले स्रेश्टी सीमान सरूपचंची सोभाजी टॉंग या को रोगनेवार रहने तो शेश्टी शीमान प्रैम्चंची मनोच जी अनीताची मनोल्ची नॉन नीताची चैनर वाड़ा कोटा मनोकाम ना पोने तो एवं सभी तरक्षक परिवार गुड़ोदे तीट से सकल अपर चैन्शमाज कुलका श्रकल कमर जैन समाज केकड़ेवं सबर्भेश्यार अग्षिति नुए जनान शेरेस्ट्व घैस्ट्व घ्राश्पास नुए सथी रस्ट्व जो आक्ट्रीस्थ कांद्र स्ब्सक्राइब मौस माकम कार्शित्य आर्थम रव्या नातम सुर्मद्यप ब्धभवा सरब परमिस्टि मांगे नकषी प्राप्व अलम् пог गर्व झांट ह 되는ас तर्व अ प्रशादाता समाकम सेव का नाम सर्व दोस रोख सोग भाई पीड़ा बिनास नम्भवतो